तो उसमें ये पता चल रहा है कि उसमें एंटीऑक्सीडेंट भी एक्टिविटी है, एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी है, न्यूरो ट्रांसजेनिक्स की एक्टिविटी उसके अंदर है।
हाँ जी। ओके। ओके।
साइंस या विज्ञान की बात करते हो तो आपको एविडेंसेस देने पड़ेंगे और इस दुनिया में इवोल्यूशन से रिलेटेड एविडेंसेस है।
दर्शकों, आपका स्वागत है AWAAZ INDIA TV में। हम आवाज़ इंडिया के माध्यम से देश और दुनिया के तमाम वो जो सूक्ष्म बिंदु है जो जीवन यापन को एक उच्चतम स्तर पे लेके जाते हैं, उनको हम छूते हैं। जो पहलू ज़िंदगी में हमारे अलग-अलग क्षेत्र में, अलग-अलग डायरेक्शन में हमको एक तरीके से बुद्धिवान और एक क्षमतावान विद्यार्थी और एक शोधार्थी बनाते हैं। आज हमारे साथ काफ़ी विशेष अतिथि है जो बॉटनी से जुड़े हैं और जो तुमसर से है, Dr.Jagnnath Gadpayle सर, जो एसोसिएट प्रोफेसर है एस एन मोर विज्ञान महाविद्यालय में। सर, आपका स्वागत है।
नमस्कार।
आ, सर, हम देखते हैं कि जैसा आज हम प्रकृति की गोद में है यहाँ पर, आ, आ, हम देखते हैं यहाँ पे आ, फोना है, फ्लोरा फोना है, अलग अलग एक तरीके से आप इसकी जानकारी ज़्यादा महीनता से समझते हैं, आप इसमें सुलझे हुए हैं।
जी जी जी। हाँ। जी। जी।
पर जो एक सामान्य नागरिक होता है वो जैसा इस इस गांव से, इस इस फॉरेस्ट से लग के जो एक विलेजर होगा, उसको ये जानकारी नहीं होती है कि ये वनस्पति का क्या इम्पैक्ट होता है या इसका आने वाले जनरेशन के लिए कितना ये मूल्यवान है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ। हम्म।
तो आपको लगता है कि ये सब अवेयरनेस करने के लिए सरकार ने भी कुछ मुहिम करना चाहिए भारत के अंदर?
ज़रूरी है ये सारी चीज़ें और इसके लिए कैसा है कि गांव में जो भी लोग रहते हैं उनको इन सारी चीज़ों से जो मतलब मिलना है या उनकी जो बेसिक नीड्स है वो इन्हीं फॉरेस्ट से, नेचर से मिलती है। तो इसमें जो जो चीज़ें रहनी है या इस इर्द गिर्द जो लोग रहते हैं इस फॉरेस्ट के इर्द गिर्द, उनकी बेसिक नीड है वो पूरी करते हैं, तो वो उस हिसाब से रहते हैं यहाँ पे। उनको इस फॉरेस्ट में या इस जंगलों में या इन पहाड़ों में क्या है क्या नहीं है उनकी थोड़ी बहुत जानकारी होती है और वो अपने लेवल पे उस चीज़ को एक्सेस भी कर लेते हैं। लेकिन जो पॉलिसी मेकर्स रहते हैं उनको इनके बारे में कुछ पता नहीं होता है और लोकल जो लोग रहते हैं उनको ये सारी चीज़ें पता होती है, तो लोकली वो लोग सब ये सारी चीज़ें निकालते। तो मेरा मानना ये है कि इस दिशा में जो पॉलिसी मेकर है उनका मतलब संज्ञान हो और इससे रिलेटेड पॉलिसी बने, ताकि वहाँ का जो भी प्लांटेशन है, फ्लोरा है, प्लांट्स है, रेयर प्लांट्स है, वो वहीं के वही प्रिजर्व हो। क्योंकि आप कहीं उसको आर्टिफिशियल या ह्यूमन इंटरफेरेंस के साथ उसको आप कंजर्व नहीं कर सकते। वो जो स्पीसीज रहेगी या जो भी प्लांट रहेंगे वो वही के वही कंजर्व हो सकते हैं, प्रिजर्व हो सकते हैं और अच्छे से ग्रो हो सकते हैं।
सर, आपने स्पीसीज की बात की, आ, हम देखते हैं कि विगत 2017 में भी आपने एक नया शोध किया जिससे बॉटनी में एक बहुमूल्य योगदान मिला।
हाँ। हाँ जी। जी जी जी।
हम अब देखते हैं रिसेंटली आपने एक नए फैमिली में जो एक नया इन्वेंशन हुआ जिसको आपने नाम भी दीक्षाभूमियाना दिया, उस वनस्पति का भी आपने शोध किया।
हाँ हाँ हाँ। जी जी जी।
तो इसके पीछे क्या यानी आपको लगा कि ये ऐसा शोध करना चाहिए और क्या थीम थी इसके पीछे की?
आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं जिस आ, एरिया से बिलोंग करता हूँ वो जो एरिया है जंगलों पहाड़ों का एरिया तो नहीं बोल सकता लेकिन है वहाँ पे।
हाँ जी।
और मुझे इन चीज़ों में मतलब वनस्पतियों का अभ्यास करने में रुचि है क्योंकि मैं उसी ज्ञान का प्राध्यापक हूँ तो मुझे ये सारी चीज़ें करनी पड़ती है।
हाँ जी।
तो ये सब करते करते मैं जंगलों पहाड़ों में घूमते रहता हूँ, प्लांट्स कलेक्ट करते रहता हूँ और उसी में जो जो सारी चीज़ें हैं वो आगे बढ़ते रहता हूँ।
अच्छा।
इसी में एक रुचि मेरी आ गई कि मैं जिस डिस्ट्रिक्ट में रहता हूँ, जिस ज़िले में रहता हूँ, भंडारा ज़िले में, तो वहाँ का जो भी प्लांटेशन है, फ्लोरा है, वो कैसा है, वो जानने की मुझे जिज्ञासा हुई और उसी हिसाब से फिर मैंने जंगलों पहाड़ों में जाना चालू कर दिया। और आज अगर मैं आप एक इकट्ठा अगर एनालिसिस करते हो तो मेरे पास अठारह सौ सैंतीस प्लांट का डाटा है मेरे पास।
क्या बात है, क्या बात है।
इतने सारे प्लांट आज मैं बता सकता हूँ कि भंडारा ज़िले में है। अलग अलग जो भी सब डिवीजन है उसमें जाके उनका जो फॉरेस्ट है उसको देख के कौन से प्लांट है उनका एनालिसिस स्टडी करता हूँ और देखता हूँ। इसी दौरान जब मैं भंडारे का फ्लोरा कर रहा था या कर रहा हूँ, कंटिन्यूसली वो प्रोसेस चालू है, तो उसी दौरान मुझे ये जो प्लांट है आंबागढ़ के जो फॉरेस्ट एरिया है उसमें दिखा, क्योंकि हमारे यहाँ पे
क्या नाम है सर इसका टेक्निकली और किस फैमिली में आता है ये?
ये जो प्लांट है इसका जो मेन जीनस है, टैक्सॉन जो बोलते हैं, that is what Cleistanthus.
Okay.
उसकी अभी तक जितनी भी स्पीसीज डिस्कवर्ड है पूरी वर्ल्ड वाइज वो a one thousand one hundred three thirty six, हाँ इसको पकड़ के थर्टी सिक्स हो रही है।
Thirty five thirty five ये तो इसको पकड़ के थर्टी सिक्स हो गया। हाँ हाँ।
तो जब मैंने एनालिसिस किया इन सारी चीज़ों का, देखा कि इतनी जितनी भी स्पीसीज रिपोर्टेड है या कलेक्टेड है थ्रू आउट the world Cleistanthus की, इसमें ये थोड़ी अलग है। अलग होने के बाद मैंने सोचा कि yes definitely it is totally different और ये डिफरेंटनेस कहीं ना कहीं अलग तरह से जा सकता है।
Yes.
तो फिर मैंने एक विजिट, दो विजिट, तीन विजिट ऐसे थ्रू आउट मैंने फॉरेस्ट में विजिट ली।
कौन कौन था इस समूह का हिस्सा? यानी जब इसको आप इन्वेंट कर रहे थे, ये तो पूरे देश में छाई है न्यूज़ और अब पूरी जगह गई है न्यूज़, इसमें क्या किस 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 लोगों का, किन किन लोगों का कंट्रीब्यूशन था?
हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ। मेरे साथ तो मेरे जो सहपाठी है डॉक्टर सोमकुंवर, अंबेडकर कॉलेज दीक्षाभूमि के हैं वो, और वो मेरे साथ हमेशा रहते हैं, हम फील्ड में जाते हैं और हमें आ, जो भी मार्गदर्शन किए, हम लोगों का जो भी एजुकेशन हुआ, हमारी मैम जो थी वो हमारे पास साथ रहती है।
हाँ। हाँ जी। हम्म हम्म।
अब दूसरी बात ये है कि जब मैंने ये प्लांट को देखा, उसका कैरेक्टराइजेशन किया, फिर मुझे समझ में आया कि इसमें थोड़ा बहुत वेरिएशन नहीं, it's totally different.
अच्छा, क्या यूज़ होगा सर उसका आने वाले जनरेशन के लिए कुछ, यानी कुछ उसमें जो जो भी है उसमें एसेंस जो है उसके लिए क्या यूज़ होगा, क्या यूज़ आएगा उसका?
हाँ हाँ। बात ऐसी है सर कि इस दुनिया में जो भी प्लांट्स है उसका कुछ ना कुछ यूज़ है।
हाँ जी। अच्छा।
ये जो प्लांट्स है, जो मैंने प्लांट डिस्कवर किया है, इसकी बहुत उपलब्धि अभी तो एकदम से आगे तो नहीं बोल सकते, लेकिन उसके एनालिसिस अब जब हम करेंगे तो उसमें सारी चीज़ें आ रही है धीरे धीरे।
हम्म।
तो उसमें ये पता चल रहा है कि उसमें एंटीऑक्सीडेंट भी एक्टिविटी है, एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी है, न्यूरो ट्रांसजेनिक्स की एक्टिविटी उसके अंदर है।
हाँ जी। ओके। ओके।
तो इससे जो आगे के ज़माने में जो भी लोग इसके ऊपर काम करने वाले या स्टूडेंट है, तो उनके लिए बहुत बड़ा एस्पेक्ट पैदा हो जाएगा कि इस प्लांट को लेके नए नई चीज़ें ढूंढे, नए नए नैनो पार्टिकल्स ढूंढे और जो हाँ ह्यूमन ओरिएंटेड या मानव संसाधन के लिए कुछ काम में आए एज ए रिसोर्स करके। तो ये एक बड़ा एस्पेक्ट है कि इसमें आगे जो स्टूडेंट आएगा, काम करेगा इससे related, definitely he get benefit.
हम देखते हैं सर कि ह्यूमन सिविलाइजेशन में यानी मानव की उत्पत्ति के बाद बॉटनी के क्षेत्र में हमने देखा कि इंसान का जो एक डेवलपमेंट है और वनस्पति का उसके साथ जुड़ाव जो रहा है, ये काफ़ी परस्पर एकदम अनुबंध के साथ रहा है।
हम्म हम्म। हाँ। हाँ हाँ हाँ। बराबर है।
यानी इसके पहले जब राजा रजवाड़े लड़ाई लड़ते थे तो जड़ी बूटी जाके वो अपनी एंटीसिपेटरी ढूंढते थे, उसमें फर्स्ट एड उसमें ढूंढते थे।
हाँ। बराबर बराबर।
तो जो पैथी हम देखते हैं, एलोपैथी हो गया, होम्योपैथी हो गया, या फिर इलेक्ट्रोपैथी है, या फिर आयुर्वेद है, या फिर होलोपैथी है आदिवासियों की, तो इन पैथियों का और बॉटनी का जो एक तरीके से मॉडर्न साइंस है, डार्विन की थ्योरी के बाद इवोल्यूशन की थ्योरी लोगों ने रेक्टिफाई किया, तो इसको आप किस तरीके से, किस नज़रिए से देखते हैं?
बराबर है। हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जहाँ तक मैं थोड़ा इसको थोड़ा मैं एलाबोरेट करना चाहूँगा।
हाँ जी, श्योर सर।
मानव का और वनस्पतियों का संबंध जन्मजात है, जब से आए हैं तब से।
अच्छा अच्छा, कुछ एग्जांपल दे सकते हैं आप?
देखिए जो भी है, हम आए हैं तो हम खाने से लेके तो आज जो भी हमारा मेडिसिन है वहाँ तक सारी चीज़ें प्लांट से ही आ रही है।
हम्म,
इवन दो हम जो ड्रग आज बनाते हैं केमिकल फार्मूला वगैरह लेके, तो बायोमोलिक्यूल तो प्लांट से ही आता है।
हाँ जी।
तो हमारा जो भी जीवन चक्र है जुड़ा है वो वनस्पतियों से जुड़ा है। और बात आती है इवोल्यूशन की, तो जैसे हमारा सिविलाइजेशन आगे बढ़ा है उस हिसाब से अगर हम देखें तो जो प्लांट्स है उनका यूज है, सोशल जो भी उनका रेफरेंस है वो धीरे धीरे बढ़ते गया है और अलग अलग तरह से उसका रिप्रेजेंटेशन अलग अलग जनरेशन में हुआ है। तो इवोल्यूशन जो है, जो आपने कहा कि डार्विन की theory struggle for existence, plant जो है अपने एग्जिस्टेंस के लिए स्ट्रगल करते हैं, तो आदमी ने भी अपने एग्जिस्टेंस के लिए यहाँ तक स्ट्रगल किया है और यहाँ तक आया है।
okay।
तो इसी हिसाब से इवोल्यूशन हुआ है, ह्यूमन का इवोल्यूशन हुआ है, प्लांट्स में भी इवोल्यूशन हुआ है और ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है।
हाँ सर।
इसको पूरी दुनिया मानती है कि इवोल्यूशन हुआ है और ये आगे धीरे धीरे होगा। हम भी आज अपने बच्चों को पढ़ाते हैं कि इवोल्यूशन की जो प्रोसेस है वो प्रोग्रेसिव या फिर रिग्रेसिव तरीके से हुई है और वो दोनों थ्योरी पूरी दुनिया में एक्सेप्टेड है।
तो इवोल्यूशन हुआ है प्लांट में, प्रोग्रेसिव इवोल्यूशन हुआ है, मतलब एक सेल का प्लांट आज मल्टी सेलुलर प्लांट बना है।
हम्म।
और जो रिग्रेसिव की बात करते हैं तो जो अरेंजमेंट है, जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की अरेंजमेंट है, पहले जो बोलते थे, जो एंसेस्टर लोग हैं, जो टैक्सोनॉमी स्टडी करते थे, वो बोलते थे कि हो सकता है कि पहले के ज़माने में हो जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में होंगे किसी फ्लावर में, आज वो कम हो गए, पाँच या तीन रह रहे हैं। तो ये इवोल्यूशन ही है ना।
यानी आप, यानी फ्लोरा और फाउना में और इंसानों की जितने भी स्पीसीज है कॉमन दिखते हैं कुछ आरएनए और डीएनए, ऐसा बोल रहे हैं आप?
नहीं नहीं, प्लांट का डीएनए अलग होगा, एनिमल का डीएनए अलग होगा, ठीक है, दोनों मतलब क्योंकि प्लांट उसकी आइडेंटिटी अगर हम देखते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग एनालिसिस जो,
हाँ अच्छा। हाँ जी। अच्छा हाँ जी। हाँ हाँ। जैसा कॉमन एंसेस्टर की भी बात होती है, कि यूनिवर्सल एंसेस्टर की भी बात होती है।
हाँ वो अगर वहाँ तक अगर हम जाते हैं तो जो इवोल्यूशन का कहीं ना कहीं स्टार्टिंग पॉइंट होगा या ओरिजिन होगा, वहाँ तो हमको पूरा डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो सॉल्यूशन मिलेगा कि या ये इस पॉइंट से इवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था। ये है।
हम देखते हैं पूरी दुनिया में एक बॉटनी ने जो एक सृष्टि का निर्माण किया है, एक इनर सृष्टि जिसको बोल सकते हैं, एक साइंटिफिक टेम्परामेंट की सृष्टि, यानी जिसके प्रूफ है कि अगर से ये डेवलपमेंट हुआ, अभी जैसा प्रकृति में हम देखते हैं इतने पेड़ है यहाँ पर, तो इसका एक हिस्ट्री है।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
बट हम देखते हैं कि देश में कुछ थ्योरी को, अलग-अलग थ्योरी को, रिलीजियस चीज़ों को, रिलीजन को जोड़ देते हैं, धर्म को विश्व विज्ञान के साथ जोड़ देते हैं कि इसका कुछ ऐसा यानी बैकग्राउंड, इवोल्यूशन का बैकग्राउंड को डिनाई कर देते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो आपको क्या लगता है क्या वजह होती है जहाँ से हम टूट जाते हैं? जैसा एनसीईआरटी में अभी डिमांड हो गई थी कि डार्विन की थ्योरी को हटाओ, तो ऐसा इनको क्या मैसेज देंगे आप एक साइंटिस्ट होने के नाते, एक विज्ञान के शोध विद्यार्थी होने के नाते, एक प्रोफेसर होने के नाते, आप किस तरीके से आने वाले जनरेशन को, भारत की जनरेशन को देख रहे हैं?
हम्म हम्म हम्म। हम्म। इसमें ऐसा मेरा मानना है, विज्ञान जो है वो प्रूफ के साथ चलता है, और जो भी आप बाकी बाकी बातें करते हो उसके आपके पास एविडेंसेस है या नहीं है आ, उसके बारे में नहीं बोलूँगा, लेकिन अगर आप साइंस या विज्ञान की बात करते हो तो आपको एविडेंसेस देने पड़ेंगे। और इस दुनिया में इवोल्यूशन से रिलेटेड एविडेंसेस है, फॉसिल हिस्ट्री है, सारी चीज़ें हैं, तो उससे ये तो मतलब कंफर्म ही हो गया कि इवोल्यूशन हुआ है। अगर कोई कुछ बोलते हैं कि ये थ्योरी गलत है या इस थ्योरी को डिनाई करना चाहिए, तो उन्होंने वैसे प्रूफ देने चाहिए, स्ट्रांग प्रूफ देने चाहिए कि जिसकी वजह से हम बोल सके कि नहीं, इवोल्यूशन डार्विन ने जो बताया या जो थ्योरी दी है वो थ्योरी अनुकूल नहीं है, वो अलग थ्योरी है। तो आप अगर चाहते हो कि ये थ्योरी गलत है तो ऐसे एविडेंसेस दीजिए, ऐसे एविडेंसेस पुट फॉरवर्ड होंगे। हो सकता है आगे चल के आपने जो भी कहा अगर उसके एविडेंसेस है तो आपकी थ्योरी पूरी दुनिया में एक्सेप्ट की जाएगी।
सबूत एक दिन में नहीं बनते। जिस तरीके से रोम एक दिन में नहीं बना, सभ्यता एक दिन में खड़ी नहीं हुई, रिवर रिवर सिविलाइजेशन एक दिन में खड़ा नहीं हुआ, उसी तरीके से हम देखते हैं ये जो वसुंधरा है, ये जो धरती है इसके अंदर अनगिनत रहस्य छुपे हैं। जो शोध विद्यार्थी होते हैं, जो शोध के क्षेत्र में काम करने वाले वैज्ञानिक होते हैं, वो अपनी तीक्ष्ण बुद्धियों से उन सबूतों को खोजते हैं और आने वाले जनरेशन के लिए एक अजरा अमर काम करके जाते हैं। चाहे वो स्टोन का साइंस हो या फिर वनस्पति का साइंस हो या फिर एग्रीकल्चर का साइंस हो या फिर ये पूरी बायोडाइवर्सिटी का साइंस हो। आज हमारे साथ Dr.Jagnnath Gadpayle सर थे जो हमारे साथ रूबरू हो रहे थे और बेबाकी से एक तर्क बुद्धि के साथ, तीक्ष्णता के साथ, अपने आईक्यू लेवल के साथ वो ये समझा रहे थे कि बॉटनी और जीवन सृष्टि का कितना अच्छा और सुंदर तालमेल है। आप बने रहे AWAAZ INDIA TV के साथ। हम आने वाले भविष्य में और इनके जितने भी शोध कार्य होंगे उसको हम लॉट्स ऑफ मेत्ता देते हैं और हम अपने तरफ से इनको एक तरीके से विश करते हैं कि आप इसी तरीके से नई वनस्पति को खोजते रहिए। धन्यवाद।